साथियों, आठ साल पहले देश के power sector की क्या स्थिति थी, ये इस कार्यक्रम में बैठे सभी दिग्गज साथियों को पता है। हमारे देश में ग्रिड को लेकर दिक्कत थी, ग्रिड फेल हुआ करते थे, बिजली का उत्पादन घट रहा था, कटौती बढ़ रही थी, Distribution सिस्टम पूरी डावाडोल थी। ऐसी स्थिति में आठ साल पहले हमने देश के power sector के हर अंग को ट्रांसफॉर्म करने का बीड़ा उठाया। बिजली व्यवस्था सुधारने के लिए चार अलग-अलग दिशाओं में एक साथ काम किया गया। Generation, Transmission, Distribution और सबसे महत्वपूर्ण Connection. आप भी जानते हैं कि ये सभी आपस में एक दूसरे से किस तरह से जुड़े हुए हैं। अगर Generation नहीं होगा, Transmission Distribution सिस्टम मजबूत नहीं होगा, तो Connection देकर भी कोई लाभ नहीं होगा। इसलिए ज्यादा से ज्यादा बिजली पैदा करने के लिए, पूरे देश में बिजली के प्रभावी वितरण के लिए, Transmission से जुड़े पुराने नेटवर्क के आधुनिकीकरण के लिए, देश के करोड़ों घरों तक बिजली Connection पहुंचाने के लिए हमने पूरी शक्ति लगा दी। इन्हीं सब प्रयासों का नतीजा ये है कि आज सिर्फ देश के हर घर तक बिजली नहीं पहुंच रही, बल्कि ज्यादा से ज्यादा घंटे बिजली मिलने भी लगी है। पिछले आठ वर्षों में देश में लगभग एक लाख सत्तर हजार मेगावाट बिजली उत्पादन की क्षमता जोड़ी गई है। One nation one power grid आज देश की ताकत बन चुका है। पूरे देश को जोड़ने के लिए लगभग एक लाख सत्तर हजार सर्किट किलोमीटर Transmission लाइन्स बिछाई गई हैं। सौभाग्य योजना के तहत लगभग तीन करोड़ बिजली Connection देकर हम सैचुरेशन के लक्ष्य तक भी पहुंच रहे हैं।